इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेट के बारे में जहांपे देखेंगे अगले ट्रीडिक जसन के लिए लेवल्स का बन दाया विश्के बारे में वीडियो को पड़ा लाश्ट तक आप देखते रहे हैं शुरुआत करते हैं इस वीडिय क्या लेबल से बाकी है और यहां तक जा सकता है सारे चीज़े ही करके अब फिलाल हम बात कर लेते हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के बारे में रिसेंट पर्फोर्मेंस क्या है उस बार आगे बढ़ेंगे तो टेक्निकल चैट बेटम पे इस सारी बातों के बारे में हम ए बाइक़ता सबड़ें एकडम से कुछ पॉइंट्स का बीस पॉइंट्स पॉइंट में खेंगे शिर्खने हो मिला और अब इसके बाड़ी गिराओट में ख्लोजिं जे दिया अब इसके उपर बेस करके आपका अपिनिन क्या है कि यहांपर क्या लगता आ आपको 25 का लेश तो नीचे से ऊपर के तुरफ जा रहा था रुपर उसको ब्रेक करके ऊपर यहां तो अच्छी बात थी उपर हुआ फिर उपर से और गया तो फिर प्रिया हुआ हुआ कि यहां पर और भी गिरावट हुआ और 25 लेवर को ब्रेक करके डाउंशाड में आ गया पिछले एक मुने के चाट पेडम पर हम ध्यान देंगे तो वह भी आप दिख सकते हूं आपर परफॉमेंस के आरा 1.33% की तेजी पिछले 6 मुने में 18.79% का देजी और पिछले किवल 2024 में 69% की तेजी और पिछले एक साल मे आपको अब की डाइम में दिखा जाते हैं आपके मतलब अपने टॉप लेवल से काफी करेक्शन पे स्टॉक आपको नजर आ रहा है लिए इंदुस्तानर नौर्टिक से भी उपर के करेक्शन में जहां पर अपने टॉप हाई लेगाया हुआ है अभी तक अब यहां पर क्य 50% quantity, deliverable quantity रहा, percentage of deliverable quantity to trade quantity जा रहा, 45.84%, मतलब जतना quantity यहां पर ट्रेड होँआ उसमें 45.84% quantity, deliverable quantity रहा है जो कि हमें delivery में बाइंग देखना है अब इसके उपर बात करेंगे और भी कुछ इन्फ्रमेश्य इसके बारे में यहां पर वीडियो के पर आला आक आ एक एक करके सारी चीज़े हम आपर देख लेते हैं तो बात करेंगे रिसेंट परफॉर्मस आज का वोलूम के ऊपर के वोलूम किस किसा कैसा रहा और उसके बाद पिछले एक उस दिनों का आप देख सकते यह स्टड़ी आज का वोलूम और वन वीक अबरेज और मॉनमन के वे ही अब अब अगर हम बात करेंगे एंपर देखते हैं कि इस बार हम कपनी का अजभर यह ंब क्रण बाकिन बनाओंट कंपनी काफी अच्छा है अगर हम बात करें आपर अपर नौडाओट कंपनी काफे अच्छा है पे इस्टोक पी थडिश्च पॉइंट सेवन का है वैं सिगर में काफी तीजी हुआ था फिर भी विल्वासन उतना है नहीं हुआ था मतलं नाव हमें 36.7 का 38.9% प्रसेंट का ROC है और 30 28.9% का यहां पर कह सकते हो कि ROE है निक्स्ट अगर हम बात करें कंपनी के थुला फंडामेंटल क्या और तो इस देट है निक कर्ज आपको पर है जो परदस्ता अची बात है पूड़ी कंपनी काफी अच्छा है है और जो पंपनी काम कर रहा है और कंट्री में भी कंपनी एक्सपोर्ट करता है अपना जो भी प्रडॉक्ट जो ब्रडॉक्टीर बगर आहा है इद लिजवी मनेफट्टा करता है participar सब्सक्राइब को दिखाऊ अगर तो यहां पर आप दिख सकते हूं कि इरो इसपेसिंट डिफिंज में अप दिख सकते हूं कुछ इन दुस्तान अरोटिक्स टॉप नमबर वन पर निकल किया एक विसके बाद बार दैनमेटिक्स और भी बी एमल यह अर्फर और इंडिया नामोट है डिहान सेक्टर में धिला हाला बात करेंगे कि अगले शि contains लेवल हैं老師 ग देखिक के ओल है तो वूब कुछ हितना का लेवल रहेगा मैं यह रोज और कर लेता हमाइब कर लेता हूं जो कर इद स में कुछ यह वाला लेवल अगर गिरावड निकल के आता है तो कुछ यहां पर आप दियान देजिएगा 4460 का लेवल इसको अगर यह ब्रेक करता है 4425 के आसपास और इसको भी ब्रेक कर देता है तो आने वाले टाइम में लेवल रहेगा वो क्या हो सकता है तो वह स्ट्रॉंग लेवल हमारा 4560 का लेवल इसको अगर यह ब्रेक करता है लेक्ष्ट लेवल 4674 का तो यह कुछ लेवल से जो क्याने वाले ट्रेडिंग सेशन में आप दियान देजिएगा बाकि वीडियो में कोई बाइस से लिए फर होल्ड की सलाह नहीं है देखिए वीडियो के वाले एजुकेशन परपस के लिए है कोई भी इंवस्मेंट करने से पहले अपने फाइनसेल अडवाइस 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 लीजिए उसके बास सुचिए आप क्या करना है और और वाइस इंवस्मेट से लाइस लीजिए गाइस अडुकेशन परपस